नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है 24 जनवरी और सीटेट का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हो चुका है, जिसमें हम आपको पर्यावरण, बाल विकास, गणित, हिंदी, संस्कृत के टोटल 44 प्रश्न आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। जो प्रश्न आपके द्वारा पूरे पूरे बताए हैं उनके उत्तर भी आपको बताएंगे, साथ में टॉपिक भी बताएंगे कि किस प्रकार के टॉपिक से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। आज के पेपर की बात करें तो आज का जो पेपर है वो बहुत ज़्यादा ना तो टफ आया था ना ही सरल आया था, सरल से मॉडरेट आप कह सकते हैं। जो प्रश्न ईवीएस में पूछे गए थे सभी सभी एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन से, तो आपको यहाँ पर घबराने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे बच्चे analysis देख के बहुत ज़्यादा घबरा जाते, पैनिक हो जाते, कमेंट से करते कि सर हमारा एग्जाम कैसा होगा। तो यहाँ पर घबराने की आवश्यकता नहीं है। जो पेपर आ रहा है वो सरल आ रहा है, ज़रा टफ नहीं आ रहा है ना। प्रश्न वही आ रहे हैं जो आपने पढ़े हैं, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर पीडीएफ की हम बात करें कि पीडीएफ आपको कहाँ से मिलेगी, तो आप हमारे apps online study with DK को डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको तत्काल ये पीडीएफ मिल जाएगी। यदि शाम तक आप इंतजार कर सकते हैं तो Telegram online study with DK के नाम से है, तो वहाँ पर भी ये पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। साथ में एक नंबर यहाँ पर दिख रहे होंगे nine three four double zero eight nine two zero five, इस नंबर को सेव कर लीजिएगा। जिस प्रकार आज बच्चों के द्वारा प्रश्न बताए गए हैं, टॉपिक बताए गए हैं, आप भी इस प्रकार का कार्य कर सकते हैं। जैसे ही एग्जाम हॉल से बाहर निकले आपको प्रश्न बताना है, साथ में टॉपिक बताना है कि सर इस इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं और इस इस टॉपिक से प्रश्न आए हुए हैं, ये आपको एग्जाम हॉल के तुरंत बाद बताना है अपना मोबाइल निकाल कर, है ना। ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर कॉल नहीं होगा, कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सअप नंबर ही करिएगा, है ना। हम हमारे ऐप के बारे में आपको बता देते हैं। जो पीडीएफ है आपको कहाँ मिलेगी, ये फ्री पीडीएफ है, इसके पैसे देने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर देखिए जो आप मोनो देख रहे हैं इसी को डाउनलोड कर लीजिएगा, रेटिंग जरूर दीजिएगा। रेटिंग डाउनलोड तो कर लेते हैं बच्चे लेते हैं, लेकिन रेटिंग नहीं देते। रेटिंग आपको देकर जाना है। किस प्रकार का ऐप है, फ्री में आपको बहुत सारी पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। साथ में यदि आप फोर्टी नाइन रुपये खर्च कर सकते हैं तो यहाँ पर ईवीएस का रामबाण पीडीएफ इसमें जो अभी हाल ही में एग्जाम हो रही है, जैसे कि आज जो एग्जाम हुई है, यदि आप हमारा ये पीडीएफ परचेस करते हैं उसको देखते हैं तो सारे के सारे प्रश्न यहीं से पूछे गए हैं। जो टॉपिक है वो हमने क्लियर करे हैं, चित्र के माध्यम से आपको समझाया गया है। साथ में सिक्स सेवन की जो साइंस है उसको भी ऐड किया गया है। पाँच सौ प्रश्न हैं। यदि आज की हम बात करें तो प्रीवियस ईयर पेपर से जो प्रश्न है वो काफ़ी देखने को मिले हैं, तो वो प्रश्न भी हमने यहाँ पर इंक्लूड किए हैं। दो हज़ार ग्यारह से लगाकर दो हज़ार इक्कीस बाईस तक जो आपकी ऑनलाइन और ऑफलाइन एग्जाम हुई थी हुई है उसके सारे प्रश्न इस पीडीएफ के माध्यम से आपको प्राप्त हो जाएंगे। साथ में दस मॉक टेस्ट भी आप ले लीजिएगा आपकी तैयारी बेहतर करने के लिए, तो ये आप एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। पर्यावरण की बात करें तो पर्यावरण में जो ऑनलाइन इसके पहले आपकी एग्जाम हुई थी उसमें ये प्रश्न पूछा गया था प्याज से संबंधित, है ना, पूछा गया था, आपको भी ध्यान होगा। वहाँ का पर सही क्रम आपको बताना था। आज फिर वो प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित प्याज की खेती के विभिन्न चरणों का सही क्रम बताइए। सही क्रम पहले भी पूछा गया था, आज भी पूछा गया है। पांच विकल्प थे और कूट में आपको आंसर देना था कि सबसे पहले क्या किया जाता है। तो देखिए सबसे पहले क्या किया जाता है, गुड़ाई की जाती। क्या की जाती है? गुड़ाई की, की जाती है, मृदा को पोला किया जाता है, नरम किया जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है? उसके बाद बीज बोया जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है? प्याज को उखाड़ कर निकाला जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है, उसके बाद खरपतवार निकाला जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है, उसके बाद प्याज के ऊपर की जो सूखी पत्तियां होती है उसको काटकर अलग किया जाता है। तो इस अनुसार आपका सही आंसर क्या होगा, यहाँ पर सही आंसर होगा आपका पहला ही D A E B C, यानी कि पहला वाला विकल्प आपका सही होगा। जिस प्रकार से मैंने आपको बताया इस प्रकार से यदि आपने विकल्प चुने होंगे तो बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए दूसरा प्रश्न पूछा गया था आपसे कि किस पक्षी के सिर के सामने इंसानों की तरह आंखें होती है। देखिए प्रश्न नहीं पूछा गया था, विकल्प मैंने मेरे अनुसार रखे, उत्तर आपका उल्लू ही होगा। उल्लू ही एक ऐसा पक्षी है जिसके सिर के सामने इंसानों की तरह आंखें होती है। यहाँ पर ये जो तीन विकल्प हैं ये जरूर बदल गए होंगे, लेकिन उत्तर नहीं बदला होगा, उत्तर आपका यहाँ पर उल्लू ही होगा। यदि विकल्प यदि यहाँ पर चेंज हो गए तो कमेंट्स के माध्यम से बता दीजिएगा, है ना। और जो प्रश्न मैं यहाँ पर नहीं बता पा रहा हूँ उन सभी बच्चों से निवेदन है जिसका आज पेपर था, यदि ये वीडियो देख रहे हैं तो सभी से निवेदन है कि जो प्रश्न मैं यहाँ पर नहीं बता पा रहा हूँ, जो टॉपिक मैं यहाँ पर नहीं बता पा रहा हूँ, वो आप कमेंट्स के माध्यम से बता दें कि सर इस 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 प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे और इस इस टॉपिक से प्रश्न आए थे। और सभी बच्चों से मैं निवेदन करूंगा जिनका पेपर आ गए हैं वो भी कमेंट से कुछ चेक कर लीजिएगा, ताकि जो प्रश्न मैं यहाँ पर नहीं बता पा रहा हूँ वहाँ पर वो आप देख सके और आसानी से आपका और भी उस तरीके से बेहतर तैयारी कर सके, क्योंकि जो analysis आप देखेंगे उसमें से भी काफ़ी प्रश्न आगे पूछे जा रहे हैं। चलिए तो राइट आंसर आपका क्या होगा, यहाँ पर उल्लू होगा। देखिए ये प्रश्न शायद आपका कल भी पूछा गया था या फिर परसों पूछा गया था कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है। ये प्रश्न रिपीटेड प्रश्न है, अभी हाल ही में पूछा गया था, प्रीवियस ईयर में भी पूछा गया है। तो जो प्रीवियस ईयर पेपर है उनको भी देख लीजिएगा, काफी प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो सभी को पता है कि जो विश्व जल दिवस है ये बाईस मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? बाईस मार्च को। कुछ और दिवस है जो कि मैंने रखे हैं, जैसे कि विश्व जल दिवस आपको पता है बाईस मार्च को। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये सोलह सितंबर को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच जून को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस ये कब मनाया जाता है? तो बाईस मई को मनाया जाता है। और जो पृथ्वी दिवस है, जो पृथ्वी दिवस है ये बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। तो इन दिवसों को भी याद कर लीजिएगा, ये आगे आ सकते हैं। आज देखिए घटपर्णी पौधे से एक प्रश्न पूछा गया था, ये नया है लेकिन उत्तर आप सभी को पता होगा, है ना, कि घटपर्णी पौधा कीड़ों का जो शिकार करता है वो किसकी पूर्ति के लिए करता है? तो क्या पोषक तत्व की पूर्ति के लिए करता है? हवा, वायु, जल, ये चारों विकल्प बिल्कुल सही इस प्रकार के विकल्प थे। तो पोषक तत्व यानी कि घटपर्णी पौधा कहाँ पर उगता है सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है ना, जिस मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होती है वहां पर ये पौधा उगता है और उसी को, उसी की पूर्ति करने के लिए ये जो कीड़े मकोड़े होते हैं, है ना, जो चूहे होते हैं उनको ये उनका शिकार करता है, उससे जो पोषक तत्व होता है, जो नाइट्रोजन होता है, उसको प्राप्त करता है। तो यहाँ यानी कि पोषक तत्व आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। थोड़ी सी जानकारी हम दे देते हैं आपको कि जो मांसाहारी पौधे होते हैं वो परपोषी से आवश्यक पोषक तत्व प्राप्त करते हैं, जो खाते कीड़े मकोड़े होते हैं उनसे जो पोषक तत्व है उनको ग्रहण करते हैं और मेंढक कीड़े और यहाँ तक कि चूहे भी फंसाते हैं और खाते हैं। जो घटपर्णी पौधे होते हैं ना, उसके बारे में बात की जा रही है। ये जो पौधा है ये कहाँ पर पाया जाता है? यदि भारत की बात करें तो भारत में मेघालय में पाया जाता है, और यदि हम देश की बात करें तो ये ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया में पाया जाता है। और ये घड़े के आकार का होता है और मुंह एक पत्ते से इसका ढका होता है। और ये भी पूछा जाता है कि जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो इसके तरफ क्यों आते हैं? तो इसकी एक विशेष गंध होती है जो कीड़ों को अपनी ओर आकर्षित करती है, जो फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते हैं, यानी कि बाहर आना उनका मुमकिन नहीं होता है यदि एक बार वो वहां पर चली गए तो, है ना। तो गंध होती है, उसकी वजह से वो आकर्षित होकर उसमें आ जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न पूछा गया था आपसे कि जो पक्षी है, आपने देखा होगा पक्षी जो है अपनी गर्दन को बार बार हिलाता है, तो ऐसा क्यों करता है, यह प्रश्न पूछा गया था। विकल्प ऐसे थे या नहीं इसका मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन आंसर जो मैं बताऊंगा वही है, है ना। तो पक्षी अपनी गर्दन को बहुत बार हिलाता है, ऐसा क्यों करता है? वे उड़ सकते हैं इसलिए, पक्षियों की आंखें स्थिर है इसलिए, पक्षियों की आंखें छोटी होती है या फिर उनके कान पंखों से ढके होते हैं। तो यहाँ पर जो पक्षियों के जो आंखें होती है वो क्या होती है, स्थिर होती। क्या होती है? स्थिर होती है, इसलिए जो पक्षी है वो अपनी गर्दन को बार बार हिलाता है, यही इसका कारण है। साथ में पक्षियों की आंखें उनके सिर के दोनों किनारों पर टिकी होती है, जिसके कारण एक तरफ की आंख से वो देख सकते हैं, दूसरी तरफ से नहीं देख सकते, इसलिए वो बार बार अपनी गर्दन को हिलाते हैं और दोनों आंखों से वो जो भी जिसको भी देखते हैं वो दोनों आंखों से देखते हैं, बार बार गर्दन को हिलाकर, है ना। एक प्रश्न पूछा गया था इस प्रकार से, देखिए कुह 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 कर करती मेरा नाम क्या है। देखिए कुह कुह जो कोयल करती है उसके बारे में इस प्रकार से प्रश्न था। प्रश्न मुझे पूरी तरीके से याद नहीं है, लेकिन प्रश्न कुछ इसी प्रकार से था कि मैं कुह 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 करती है, तो नाम पूछा गया था कि उस पक्षी का नाम क्या है या फिर मेरा नाम क्या है, इस प्रकार से प्रश्न था। तो राइट आंसर आपका क्या होगा वहां पर, कोयल होगा। कल भी यह प्रश्न पूछा गया था भारत का ठंडा रेगिस्तान कौन सा है, वहां पर मैंने आपको बताया था analysis के माध्यम से लद्दाख आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। लद्दाख को भारत का ठंडा रेगिस्तान भी कहा जाता है। हाथियों के बारे में प्रश्न था। देखिए हाथियों के बारे में मेरे अनुसार ये चार विकल्प रखे गए हैं। चार विकल्प किस प्रकार के पूछे गए थे इसकी जानकारी मुझे नहीं है, लेकिन जब भी मैंने analysis किया है हाथी के बारे में सारी जानकारी आपको दी है। यदि आपने बाकी के analysis नहीं देखे तो उनको भी देख लीजिएगा, यहाँ पर भी मैं आपको बताऊंगा। प्रश्न देखिए, हाथियों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना था और बताना था कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। पहला विकल्प है आपका कि हाथी बहुत आराम नहीं करते हैं, वे केवल दो से चार घंटे सोते। बिल्कुल सही है, आपको पता ही होगा कि हाथी मात्र दो से चार घंटे सोता है और एक वयस्क हाथी एक दिन में 200 किलोग्राम से अधिक पत्तियां और टहनियां को खा सकता है। देखिए जो एक वयस्क हाथी होता है वो 200 किलोग्राम नहीं खाता है, 100 किलोग्राम खाता है, यानी कि एक क्विंटल तक खा सकता है, 200 ग्राम नहीं खा सकता है ना। उन्हें कीचड़ और पानी में खेलना पसंद है, कीचड़ उनकी त्वचा को ठंडा रखती, बिल्कुल सही है, है ना, ये भी आपका सही आंसर होगा। हाथी झुंड में सबसे बड़ी मादा हाथी सब कुछ तय करती, जो नेता होती मादा हाथी होती, जो बुजुर्ग होती है, बिल्कुल आपका चौथा विकल्प सही होगा। तो एक तीन चार आपका सही होगा, यानी कि एक तीन चार जो विकल्प होगा वो आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। कूट में आपको आंसर देना था तो कूट में मैंने नहीं लिखे हैं, डायरेक्ट आंसर लिख दिया है एक, एक तीन और चार। अब विकल्प पर किस प्रकार के थे इसकी जानकारी मुझे नहीं है। थोड़ा सा हाथी के बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। जो हाथी है आप देख सकते हैं चित्र के माध्यम से, स्थलखंड में पाए जाने वाला ये सबसे बड़ा जीव होता है हाथी। और भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु के बारे में पूछे कि भारत का राष्ट्रीय विरासत पशु कौन है, तो वो भी हाथी है। कब घोषित किया गया था? 2010 में घोषित किया गया था। इसकी लगभग आयु पूछे तो हाथी की जो लगभग आयु होती है वो 70 साल की होती है। साथ में हाथी काले रंग के होते हैं। आपने देखा होगा हाथी का कलर कैसा होता है, काले रंग का होता है, इसलिए इन्हें गर्मी अधिक होती है। इनका जो दिमाग होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, यदि किलो में पूछे तो लगभग साढ़े पाँच किलो का होता है। और भारत में सर्वाधिक हाथी कहाँ पर पाए जाते हैं, तो ये कर्नाटक राज्य में पाए जाते हैं। और हाथी समूह में रहते हैं। कुछ जो समूह का नेतृत्व है वो कौन करती है, जो बुजुर्ग हथनी होती है वो समूह का नेतृत्व करती है। हाथी के जो नर बच्चे हैं वो चौदह से पंद्रह साल के बाद जो समूह है उसको छोड़ देते हैं। यहाँ पर पूछा जाता है ना कि हाथी के नर बच्चे अपना समूह कितने वर्ष के बाद छोड़ देते हैं, तो 14 से 15 वर्ष के बाद छोड़ देते हैं। और एक स्वस्थ हाथी दिन भर में 100 किलोग्राम पत्तियां, छाल या घास फूस खा लेता है और ये शाकाहारी होता है। जैसा कि बताया मैंने अभी थोड़ी देर पहले, 100 किलोग्राम खाता है, 200 किलोग्राम नहीं खा पाता है ना। गर्मी से बचने के लिए हाथी कीचड़ या जल में खेलना पसंद करते हैं। और हाथी का जो गर्भकाल होता है वो लगभग कितने माह का होता है, तो 22 माह का होता है। और यदि पूछा जाए कि जो हाथी है वो किस राज्य का पशु है, तो याद रखिएगा तीन राज्य का यह राज्य पशु है, केरल, कर्नाटक और झारखंड। हाथी दिन भर में केवल कितने घंटे सोता है, तो दो से चार घंटे सोता है। जो हाथी होता है वो किससे डरता है, तो ये मधुमक्खी से डरता है। और हाथी 150 मील दूर से बारिश का पता लगा लेता है। किसका? 150 मील दूर तक बारिश का पता लगा लेता है। और हाथी एक दूसरे की चिंगाड़ जो है वो 8 किलोमीटर दूर तक सुन सकते हैं। यहाँ पर पूछा जाता है तो 8 किलोमीटर आपको ध्यान में रखना है। चलिए अब यहाँ पर टॉपिक की बात कर लेते हैं कि टॉपिक कौन कौन से पूछे गए थे यहाँ पर Pedagogy में, पर्यावरण Pedagogy में। तो एनसीएफ और एनईपी से डेली प्रश्न पूछा जा रहा है, जैसा कि हम आपको डेली बता रहे हैं, इसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। दिशा से आज प्रश्न पूछा गया था, है ना, मानचित्र से आज पूछा गया था। यदि आप ये वीडियो देख रहे हो और आज आपका पेपर था, तो यदि आपको कुछ प्रश्न और याद आ रहे हैं तो कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा, है ना। अब बात करते हैं बाल विकास की। तो बाल विकास में प्रश्न तो नहीं मिलते हैं, अधिकतर टॉपिक ही मिलते हैं। और टॉपिक जो होते हैं वो जिन पियाजे से होते हैं, वाइगोत्स्की से होते हैं, कोहलबर्ग, कोहलबर्ग से होते हैं। यहाँ पर दो प्रश्न पूछे गए थे, इससे भी दो पूछे गए थे और इससे भी दो दो प्रश्न पूछे गए थे, यानी कि छह प्रश्न आपके जिन पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलबर्ग से पूछे गए थे, है ना। और मैं ईवीएस में आपको बताना भूल गया, ईवीएस में R T, R T E, R T दो हज़ार नौ से भी प्रश्न पूछा गया था आपका, किसमें, ईवीएस में, है ना। तो ये भी ध्यान में रखिएगा, इसको भी कवर कर लीजिएगा। वाइगोत्स्की से, कोहलबर्ग से और जिन पियाजे से दो दो प्रश्न पूछे गए थे। निपुण भारत से डेली प्रश्न पूछा जा रहा है, तो इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, है ना। क्रेसन के सिद्धांत से संबंधित प्रश्न पूछा गया था।
आपका अधिगम से पूछा गया था, एनसीएफ 2005 से पूछा गया था प्रश्न, एनईपी 2020 से। ये हर शिफ्ट में हर विषय में पूछा जा रहा है। एनसीएफ 2005 बच्चों के द्वारा बताया गया कि सर पाँच से छः प्रश्न सभी विषय में है ना, एक सब्जेक्ट की नहीं बता रहा हूँ, सभी में पाँच से छः प्रश्न एनसीएफ 2005 से पूछा गया था Pedagogy में, है ना। एनईपी से 2020 से पूछा गया था, बुद्धि से आज एक प्रश्न पूछा गया था, अधिगम से पूछा गया था प्रश्न आपका। बात करें गणित की तो पैटर्न पर डेली प्रश्न पूछा जा रहा है, ट्रेन से प्रश्न पूछा जा रहा है, एलसीएम एचसीएफ भिन्न से भी प्रश्न पूछा गया था, दशमलव से पूछा गया था। Pedagogy की हम बात करें तो एनईपी 2020 से, वेन हिले से प्रश्न डेली पूछा जा रहा है आपका। एनसीएफ 2005 से आपका कोई सा भी सब्जेक्ट हो उसमें सभी में एनसीएफ और एनईपी से डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, है ना। हिंदी की हम बात करें तो हिंदी में जो गद्यांश है वो सूरज पर पूछा गया था गद्यांश, और पद्यांश जो पूछा गया था वो मनुष्य के व्यवहार पर आधारित था आपका पद्यांश। तो ये आज के गद्यांश पद्यांश थे, और गद्यांश पद्यांश में अंधकार शब्द का पर्यायवाची शब्द पूछा गया था। अब विकल्प क्या थे ये मुझे नहीं पता है, तीन मैंने यहाँ पर पर्यायवाची रखे हैं, तिमिर, अंधेरा और तम, ये तीनों ही अंधकार के पर्यायवाची शब्द है। समानार्थी शब्द पूछा गया था, वो कौन सा समानार्थी शब्द है इसकी मुझे जानकारी नहीं है। यदि आज आपका पेपर था तो आप बता सकते हैं कमेंट्स के माध्यम से। संधि विच्छेद पूछा गया था, निपुण भारत से आपका हिंदी में भी पूछा गया था, है ना। और अधिगम से संबंधित प्रश्न भी पूछा गया था आपका CDP में और हिंदी में। उपसर्ग एक पूछा गया था, कौन सा उपसर्ग था इसे इसकी मुझे जानकारी नहीं है। एनईपी से प्रश्न पूछा गया था, बहुभाषिकता से प्रश्न पूछा गया था। एनसीएफ देखिए ये भी हिंदी में पूछा गया है, दोनों ही टॉपिक है ना, इनको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। आरटी 2009 से भी आज प्रश्न देखने को मिला है तो उसको भी एक बार देख लीजिएगा। बात करें संस्कृत की तो संस्कृत में गद्यांश मुझे नहीं मिल पाया है, लेकिन जो Pedagogy है उसमें जिन प्याजे, एनसीएफ 2005, एनईपी 2020, इन तीनों से प्रश्न पूछा गया था, है ना। साथ में वाइगोत्स्की से भी प्रश्न पूछा गया था। तो जैसा कि हमने आपको बताया टोटल चवालीस प्रश्न आपको देंगे, तो टॉपिक हमने जल्दी जल्दी बता दिए और जो प्रश्न समझाने लायक थे उनको समझा भी आपको दिया है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, और हम जितने भी analysis आपके लिए लेकर आते हैं उन सभी में कुछ ना कुछ आपको फ़ायदा हो रहा होगा। आप एग्जाम देने जा रहे होंगे तो वहाँ पर कुछ ना कुछ एक परसेंट दो परसेंट जितना भी फ़ायदा हो आपको हो जरूर रहा होगा। तो कमेंट्स के माध्यम से इस वीडियो को रेटिंग जरूर दे दीजिएगा, दे दीजिएगा कि कैसा लगा आपको, है ना। तो जल्दी ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।